फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो इंडियन फीमेल्स पर है, यानी कि भारतीय स्त्री। यहाँ पर मेरे कथन को बहुत अच्छे से समझिएगा। मेरा कहना है कि भाई भारतीय स्त्री सक्सेसफुल नहीं है। मेरी बात को बहुत ध्यान से समझिएगा। यूजुअली जो मेरा मानना है कि भाई मेरे आसपास बहुत सारी सक्सेसफुल फीमेल्स हैं और वो इंडियन है। अगर मैं एग्जाम्पल देने पे आ जाऊंगी तो एक दो घंटा नहीं, यानी कि एक या दो दिन भी कम पड़ जाएंगे। बट यहाँ पर मैं मास की बात कर रही हूँ कि भारतीय स्त्री सक्सेसफुल क्यों नहीं है। फ्रेंड्स, इसमें जो सबसे पहला पॉइंट है, ये थोड़ा सा माइंड बॉगलिंग भी है, लेकिन हिंदुस्तान की आधी से ज़्यादा आबादी या आधे से ज़्यादा बेटियों के माँ बाप सिर्फ अपनी बेटी के पैदा होने पर ये सोचते हैं कि भाई दहेज का पैसा इकट्ठा करा जाए और जैसे ही लड़की बड़ी होगी तो उसकी शादी करनी है। कई जगह तो होता क्या है कि वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा देते हैं कि भाई अनपढ़ लड़की से कोई शादी नहीं करेगा, लेकिन वहाँ पर भी जो एम होता है, जो मकसद होता है, वो सिर्फ और सिर्फ यही होता है कि भाई ये बड़ी होगी और इसकी शादी कर देनी है। और माफ़ कीजिएगा फ्रेंड्स, ये चीज़ केवल पेरेंट्स नहीं सोचते हैं या आसपास के लोग इस तरीके से नहीं सोचते हैं, वो बच्ची भी या वो फीमेल भी इसी तरीके से इसी कॉन्सेप्ट को लेकर आगे बढ़ती है कि भाई मुझे बड़े होकर शादी करनी है, और वो इसीलिए अपने आप को स्किल करती है। स्किल कैसा है कि घर के कामकाज सीख लो, थोड़ी बहुत कढ़ाई बुनाई सीख लो, सिलना विलना सीख लो, खाना पकाना सीख लो। वो इसीलिए सीखती है कि वो उसको दूसरे घर जाना है। और इसी में फ्रेंड्स जो दूसरा पॉइंट है कि वो पहले से ही अपने आप में हारी हुई होती हैं, यानी कि वो पहले से ही सरेंडर करी हुई होती हैं कि भाई हमसे नहीं होगा, इतना बड़ा बड़ा भाई पढ़ाई करना हमसे नहीं होगा, या पढ़ाई भी कर लेंगे तो भाई बाहर जाकर इतना काम करना हमसे नहीं होगा, या इतनी मेहनत करना हमारे बस की बात नहीं है। और इसी के साथ साथ फ्रेंड्स जो नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है कि कई बार हम फीमेल्स में ऐसा जिगर ही नहीं होता है कि जो चीज़ें हम चाहते हैं, जो ख्वाहिशें हमारे अंदर होती हैं, यानी कि जो काम हम करना चाहते हैं, जो स्किल हमारे अंदर होती हैं, हम दूसरों को समझा भी पाएँ, यानी कि अपनी फैमिली मेम्बर्स को समझा पाएँ कि नहीं मुझे ये करना है या आगे चल के मैं अपना इस तरीके का करियर बनाना चाहती हूँ। जहाँ पर हमारे बड़े लोगों ने हमें टोकना शुरू किया या बड़े लोगों ने तेज़ी से डांट दिया, हम वहीं पे ठप हो जाते हैं, हम प्रयास ही नहीं करते हैं क्योंकि हमें खुद में ही जिगर नहीं होता है। और उसी के साथ साथ फ्रेंड्स हम लोग कई बार क्या होता है, रिस्क लेने में कतराते हैं कि हमें लगता है कि भाई राह तो पकड़ लेंगे, चल भी देंगे, सबसे लड़ भी लेंगे और सब लोग हमें छोड़ भी देंगे कि भाई जो मन आए कर लो, लेकिन अगर सक्सेस नहीं मिली तो क्या होगा। जिस चीज़ में हम सोच रहे हैं कि आगे बढ़े आगे बढ़े, अगर वहाँ पर उस मन मुताबिक सक्सेस नहीं मिली तो वापस आकर क्या होगा, वापस आने के तो सारे रास्ते ही खत्म हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, हमारे आगे कोई और बाधा नहीं बन रहा है, हम खुद ही बाधा बनते हैं क्योंकि हम खुद ही अपने आप में गिर जाते हैं कि नहीं भाई हमसे नहीं होगा। और कुछ फीमेल्स के साथ तो ये भी दिक्कत आती है कि भाई वो जज्बे तो बहुत बड़े बड़े रखती हैं, सोचती भी हैं कि उन्हें बहुत कुछ करना है, बट वो आलसी होती हैं। बेसिक जो नेचर होता है वो कई बार आलस भी होता है कि उन्हें लगता है कि अरे भाई कौन पढ़े, या इतनी पढ़ाई पॉसिबल नहीं है, या इतना काम करना पॉसिबल नहीं है, या इतना एक्स्ट्रा माइल्स जाना पॉसिबल नहीं है।
सो फ्रेंड्स, ये जो कुछ कुछ चीज़ें मैं आपको बात बता रही हूँ कि कुछ हमने अपने दिमाग में जो ऑब्स्टिकल्स रखे हैं, हमारी खुद ही बाधा बनती है और हम इसी वजह से सक्सेसफुल नहीं हो पाते हैं। और उसी के साथ साथ फ्रेंड्स, हिंदुस्तान में एक टाइम होता है कि भाई शादी की एज, यानी कि अगर इस टाइम पर आपने शादी नहीं करी तो भाई आगे आपकी शादी नहीं होगी, और शादी नहीं होगी तो भाई आप कब तक अपने पेरेंट्स के साथ रह सकते हो और कब तक, यहाँ पर एक लैंग्वेज भी होती है कि कब तक आप उनके ऊपर बोझ बनकर रहोगे। सो फ्रेंड्स, ये जो शादी की एज वाला जो स्टेटमेंट आने लगता है ये हमें अपने आप में ही ठप कर देता है, यानी कि भाई आगे तो सक्सेस पॉसिबल ही नहीं है। कुछ लोग तो कुछ स्टेटमेंट्स में ऐसे भी देखती हूँ, कुछ कमेंट्स देखती हूँ कि भाई शादी हो गई, लाइफ बर्बाद हो गई। कई बार ऐसे मैंने अपने मेल फ्रेंड्स देखे हैं जो अपनी वाइफ को इंस्पायर करते हैं, मोटिवेट करते हैं कि नहीं भाई तुम कुछ कर सकती हो और मेरा पूरा का पूरा सपोर्ट रहेगा। बट यहाँ पे भी कई बार हम फीमेल्स थोड़ी सी मात खा जाते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि नहीं भाई हम इतने सारे काम नहीं कर सकते, फैमिली भी देखें, घर भी देखें, बच्चे भी देखें, और उसी के साथ साथ हम वहाँ पर क्या एक्सक्यूज़ देने लगते हैं कि भाई इतने सारे कामों के साथ साथ पढ़ाई हमसे पॉसिबल नहीं है। कई बार क्या होता है, या तो हम कुढ़ने लगते हैं या कई बार क्या होता है हमारे अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता है। भाई बाकी जो फैक्टर्स हैं, यानी कि बाकी लोगों ने किसी ने कमेंट कर दिया, किसी ने कुछ बोल दिया या किसी ने कुछ भी बोला, हम वहीं पे डिस्टर्ब हो जाते हैं और पहला काम जो होता है कि अपनी किताबें बंद करना, यानी कि हमें एक्सक्यूज़ मिल जाता है कि भाई इतने डिस्टर्बिंग एलिमेंट्स हैं, हम तो भाई कुछ कर ही नहीं सकते। कई बार क्या होता है, जो इस तरीके से फीमेल उठ रही होती है सो आसपास के जो लोग होते हैं उनके डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन से आ रहते हैं, यानी कि आप कभी सपने में भी इमेजिन नहीं कर सकते हो कि दूसरे के मुंह से क्या क्वेश्चन निकलेगा। सो कई बार हम उन क्वेश्चन से ही हताश परेशान हो जाते हैं, उन क्वेश्चंस के ही आंसर नहीं दे पाते। अगले के लिए तो मुंह से पट्ट से बोल देना होता है, लेकिन हमारी जो लाइफ का स्टॉपर होता है वो उसी समय लग जाता है। फ्रेंड्स, लोग तो बोलते ही इसलिए हैं कि आप शांत होकर बैठ जाएं, आपका अपना क्या मानना होता है या आपकी अपनी हिम्मत क्या कहती है। Last but not the least, एक जो अपने आप में एक और ख्याल आता है कि हमें तो कोई भी मिटा सकता है, हम अकेली हैं ना, हम तो फीमेल हैं ना, हम तो अबला है ना। फ्रेंड्स, ये जो इस तरीके का अपने आप में एक जो बढ़िया सा दिमाग में थॉट चलता है, ये भी हमें अपने आप में ले डूबने के लिए काफ़ी होता है। सो फ्रेंड्स, जितने भी मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं वो ऐसा नहीं है कि फीमेल्स डिफीट नहीं कर सकती हैं या फीमेल डिफीट नहीं कर रही हैं, but most of the time हमारे ही कंट्री में इन्हीं पॉइंट्स को सर पर लेकर चल रहे हैं और इन्हीं को सर्वे सर्वा समझ रहे हैं। अपनी सक्सेस ना पाने के लिए कहीं ना कहीं हम इसी टूल को यूज कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आप फीमेल हैं, आप स्त्री हैं, मैं बार बार हर वीडियो में कहती हूँ हम माँ दुर्गा को रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि हमें अथाह शक्ति है। सो ये फालतू के बहाने बनाना बंद करिए और आगे बढ़िए, अपने सपनों को उड़ान दीजिए और उड़ना शुरू कीजिए। होप आपको पूरा का पूरा ये वीडियो पसंद आया होगा और कहीं पे अगर आप अपना बहाना ढूंढ रहे हैं तो आप उस बहाने को ज़रूर हटाएंगे। सो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने किस बहाने को पहले यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया।
एंड होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और ऐसे ही लाइफ लेसन्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। So thanks a lot for giving me this much time.